नमस्कार, Bharat Express में आपका स्वागत है। मैं हूं नीतीश पांडे। इस वक्त हम मौजूद हैं वाराणसी में। ये प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का संसदीय क्षेत्र है। दो बार वो यहां से संसद चुनने के बाद से प्रधानमंत्री रह चुके हैं, तीसरी बार चुनावी मैदान में है। तो वहीं इंडिया गठबंधन की ओर से कांग्रेस ने अजय राय को उम्मीदवार बनाया है। दो बार और अजय राय उनके खिलाफ, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के खिलाफ यहाँ से चुनाव लड़ चुके हैं। हमारे साथ बनारस की जनता है, इनसे जानने की कोशिश करेंगे आखिर बनारस की जनता के मन में क्या है। सुभाष जी, आप बताइए कि इस बार बनारस की जनता के मन में क्या है? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी फिर चुनाव जीत के आ रहे हैं या फिर कुछ बदलाव देखने को मिले?
प्रधानमंत्री चुनाव जीत रहे हैं और अदर पार्टी सपा बसपा गठबंधन इंडिया आगे चल रही है। वाराणसी से प्रधानमंत्री जीत रहे हैं और जगह से हार रहे हैं।
नहीं, आगे चल रहे, गठबंधन आगे चल रहा है का मतलब नहीं समझे।
गठबंधन आगे चल रहा है और सरकार गठबंधन की बनेगी।
सरकार गठबंधन की बनेगी। आपको क्या लग रहा है? सुभाष जी कह रहे हैं कि गठबंधन की सरकार बनेगी, ऐसा कुछ दिख रहा है आपको?
नहीं तो गठबंधन की सरकार तो बनेगी। हाँ, इतना महंगाई हो गया है और महंगाई से जनता पस्त है। और राशन जो गरीब को मिल रहा है उसमें हमको नहीं मिल रहा है, राशन हमारा कट गया है।
नहीं, आपको राशन नहीं मिला, चलिए वो अलग बात है, लेकिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी राशन दे रहे हैं, आयुष्मान कार्ड दे रहे हैं, स्वास्थ्य सुविधा सब तो दे रहे हैं।
कुछ नहीं दे रहे हैं, कुछ नहीं दे रहे हैं। कहाँ दिए हैं बताइए, कहाँ दिए हैं? हमको तो कुछ नहीं मिला है, हमको कुछ नहीं दिया है। पाँच किलो राशन लेके आदमी का जीवन बीतेगा, यह बताइए आप लोग।
चलिए, कुछ और भी लोग हैं, आप बताइए क्या लग रहा है इस बार बनारस में क्या होने वाला है?
उड़ के ही वही आ रहे हैं फुल बहुमत के साथ, हमको लग रहा है। इसलिए कि लोग तो यही कहेंगे कि ये आ रहे हैं वो आ रहे हैं, वो आने के बाद ही मालूम चल जाएगा वही आएंगे।
क्या
बनारस में इस बार कोई नहीं उनके आगे, बनारस में से ही मोदी जी जीतेंगे, यहाँ से कंफर्म है। गठबंधन टक्कर दे सकता है मगर जीतने की चांस अभी मोदी जी का ही है, उनका लहर चल रहा है अभी दुनिया में।
आप बताइए, आपको क्या लग रहा है इस बार, चूंकि आप युवा हैं, युवाओं के मन में क्या चल रहा है इस बार वाराणसी में?
जी आएंगे तो मोदी ही आएंगे तो मोदी ही, उनके सिवा और कोई नहीं, क्योंकि उनका काम ही ऐसा है। कुछ लोगों को लगता है कि नहीं उनका काम सही नहीं है, लेकिन भाई जब मार्केट में आएंगे तब उनको पता चलेगा कि नहीं मोदी जी क्या कर रहे हैं। तो आएंगे तो मोदी जी ही, उनके अलावा और।
चलिए, कुछ और भी लोग, आपको क्या लग रहा है इस बार बनारस में कौन जीत रहा है, क्या माहौल है?
इसमें इस इस साल बनारस में कांग्रेस में अजय राय जीतेंगे।
अच्छा, क्या है मोदी जी काम नहीं किए हैं?
महंगाई इतना है कि सब परेशान है उनसे। गरीब, महंगाई, लड़कों को नौकरी नहीं मिल रहा है, लड़के परेशान है, महंगाई इतना है, बताइए और क्या बताएं।
चलिए, कुछ और भी लोग हैं, आपको क्या लग रहा है इस बार बनारस में क्या होगा चार तारीख को जब रिजल्ट आएंगे?
जब चार तारीख को जो जब आएगी तो इस जब रिजल्ट जब पता चलेगा, काम तो बहुत बढ़िया किए हैं, अच्छी किए हैं, पूरा विश्वनाथ जी, राम मंदिर सब पूरा हर चीज़ बनवाए हैं। किस लिए बनवाए हैं? कि जनता लोग जाने कि हाँ कि ये मोदी जी हैं। सपा कांग्रेस जो भी आए, इतनी साली साल मुलायम सिंह राज में गोली चली, राम मंदिर नहीं बनी।
आपको क्या लग रहा है बनारस में इस बार विकास हुआ है? ये कह रहे हैं खूब
विकास जो कुछ हुआ है बस शहर में हुआ है, शहर के बाहर उतना विकास नहीं है। मगर आने को तो आएंगे मोदी, इसलिए कि शहर में उनका बहुत ज़्यादा चर्चा है।
शहर में चर्चा है। आप बताइए, आपको क्या लग रहा है इस बार बनारस में क्या होने वाला है? दो बार की तरह इस बार फिर प्रधानमंत्री यहाँ से सांसद चुने जाएंगे प्रधानमंत्री,
एकदम एकदम बिल्कुल बिल्कुल, इस बार भी भारी अंतर से जीतेंगे। हम हाँ, पिछली बार से भी ज्यादा वोट से जीतेंगे।
मतलब पिछले बार से भी ज्यादा वोटों से जीते। लेकिन विपक्षी अजय राय तो कह रहे हैं कुछ विकास ही नहीं हुआ है।
ये केवल हवा है। विकास आप देख लीजिए, बनारस पहले क्या था अब क्या है, चाहे वो गांव हो चाहे शहर हो, हर एक तरफ विकास हुआ है, इसमें कोई दो राय नहीं है।
चलिए आपसे जानना चाहेंगे, क्योंकि आप तो गोरखपुर से ताल्लुक रखते हैं, मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ का शहर है और आप रहते हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के संसदीय क्षेत्र में, क्या लग रहा है कुछ विकास हुआ है?
बनारस। देखिए, चौदह सालों से मैं यहाँ हूँ। चौदह सालों में से और अब तक विकास तो बहुत हुआ है। जैसे लाइट, यहाँ जब शुरू में ऐसे होते थे कि बारह बारह घंटे, अट्ठारह अट्ठारह घंटे लाइटें नहीं रहती थी। आज कम से कम लोगों को बीस घंटे से बाईस घंटे लाइट, सड़कों का विकास, बहुत चीज़ें हैं, रिंग रोड, जो भी चीज़ें इन्होंने बनवाई है, किया है काम तो इन्होंने अच्छा ही किया है, पर हर आदमी के लिए हर आदमी परफेक्ट नहीं माना जाता है। और जहाँ तक मोदी जी का सवाल है, मोदी जी तो यहाँ से जीतेंगे ही, और पार्टी तो मतलब जो गवर्नमेंट बनेगी वो बीजेपी की ही बनेगी, एनडीए सरकार की बनेगी। पर यह है कि जो चार चार सौ का आकलन है वो नहीं है, चार सौ तक मेरे मेरा आकलन बहुत ज़्यादा उड़ के रहेगा तीन सौ के आसपास, जो मेरी एक तरीके से स्ट्रेटजी है।
आपका आकलन क्या कहता है?
यहाँ करीब यूपी में ये पैंसठ से सत्तर के बीच की सीट रहेगी इनकी।
यानी सीटें कम होंगी पिछली बार से। आपको क्या लग रहा है इस बार कितनी सीटें आ रही हैं?
सिक्सटी सेवन सिक्सटी सेवन थी,
चार सौ पार।
चार सौ पार। चलिए कुछ और भी लोग हैं, उनसे भी बात करेंगे। दादा कह रहे हैं कि खूब रिंग रोड बना है, विकास हुआ है, आयुष्मान कार्ड दिए हैं, स्वास्थ्य शिक्षा सुविधा बिजली सब दे दिए मोदी जी।
कुछ नहीं मिला है।
कुछ लोगों को नहीं मिला है, कुछ लोगों को नहीं मिल पाया है, तो वो अलग बातें हैं, हर आदमी के लिए नहीं हो पाएगा ना।
बहुत बढ़िया चुनाव लड़ रही है।
हाँ, इसमें कोई दोष नहीं, विपक्ष अच्छा चुनाव लड़ रही है, जिस तरीके से वो कैंडिडेट अपने उतारे हैं वो अच्छी चीजें हैं।
विपक्ष भी सरकार बनाने जा रही है।
वो मोदी जी यहाँ से हार रहे हैं।
बनारस से मोदी जी हार रहे हैं तो बड़ा बहुत बहुत ज्यादा
बहुत ब्रेकिंग, बड़ी बहुत ब्रेकिंग न्यूज आपने दे दिया सर।
हाँ हाँ। चलिए और भी लोग आ, आ, ये कह रहे हैं कि मोदी जी हार रहे हैं बनारस से, कुछ है ऐसा?
हार रहे या जीत रहे वो जाने, लेकिन टक्कर होगा चुनाव में इस बार अजय राय है मोदी जी में।
किसके किसके? अभी आप कह रहे हैं जमानत जब्त होगी, किसकी जमानत जब्त होगी?
कहाँ जहाँ हम तो ये नहीं, आप अपने हम तो ये नहीं बोले जहाँ जब्त होगी, आप अपने मन से बोल रहे। आप लोग तो न्यूज वाले आधा दिखाएंगे आधा नहीं दिखाएंगे।
चलिए चलिए और, और लोग, आपको क्या लग रहा है कि इस बार कितने?
हमको तो नौकरी मिला है लॉकडाउन में।
हाँ,
मैं पर्सनल बोल रहा हूँ कि हमको नौकरी लॉकडाउन में मिला है, मैं उनके लिए सक्षम हूँ, मेरा परिवार भी सक्षम है। मैं उनके लिए हमेशा सक्षम रहूँ, मोदी जी के लिए।
किसके लिए? हाँ, क्या क्या करते हैं आप?
हाँ? नगर निगम की गाड़ी चलाते हैं, लॉकडाउन में हमको नौकरी मिला है, मेरे परिवार को हमेशा खुशी मिला है, अब खुशी रहते हैं, तो मैं सक्षम हूँ, मेरा परिवार भी सक्षम है, उनके लिए पर्सनल।
चलिए आपसे आखिरी सवाल लूंगा कि हकीकत में बनारस में क्या स्थिति है, कुछ बदलाव देखने को मिलेगा?
बदलाव तो देखने को नहीं मिलेगा। जनता देखिए, जनता है वो अपने हिसाब से, क्योंकि जनता खुल के सामने नहीं आ रही है। जनता ठीक है, कैंडिडेट अच्छे हैं अजय राय, और जो भी है उनको सिंबल भी गठबंधन का दोनों पार्टियों का मिला है, पर यह है कि बदलाव तो नहीं है, क्योंकि मोदी जी हर लोग, मतलब आप दस में से सात लोग आपको मोदी ही कहने वाले मिलेंगे।
दस में से सात लोग युवा हैं हमारे साथ। आपको क्या लग रहा है इस बार चुनाव में क्या होने वाला, कुछ असर दिख रहा है आपको?
क्या बताएं, जो जीता है वही जीतेगा और क्या।
मतलब मोदी जी दोबारा यहाँ जीत रहे हैं, आप ये कहना चाह रहे हैं?
जी जी।
चलिए, तो ये बनारस की जनता थी जो कि Bharat Express के माध्यम से बताने की कोशिश कर रहे थे कि आखिरकार जो बनारस में कितना विकास कार्य हुआ है और किस तरीके की स्थिति यहाँ वर्तमान में देखने को मिल रही है। कैमरा पर्सन धर्मेंद्र के साथ नीतीश पांडे, Bharat Express, वाराणसी।